हेलो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का लाइव सेशन। देखिए, जैसे कि लास्ट लाइव सेशन में आपको बताया, हमने cgl 2018 pre का पेपर देखा था, जिसके अंदर 4 जून की फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम हमने देखा था। आज हम 4 जून की सेकंड शिफ्ट का एग्जाम करने वाले हैं। सबसे पहले हम ये सारे questions देखेंगे और questions देखने के बाद जो मैं आपसे बात करूंगा, ठीक है। तो पहले आपको कंसंट्रेट होकर पढ़ाई करनी है, यानी पहले देखना है कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कितने स्टेप हमें लिखने चाहिए, कितने स्टेप काटने चाहिए, क्या-क्या ऐसी चीज़ें हैं जो हमें ध्यान रखनी चाहिए एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, ठीक है। आइए पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन लिखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगर देखिए क्या कह रहा है, एक 8 अंकों की संख्या है seven eight nine X five three one Y, seven eight nine X five three one Y, ये क्वेश्चन है। ये 72 से डिवाइड हो रहा है, आपको निकालना है five x minus three Y, ठीक है। थोड़ा सा कोशिश करेंगे जल्दी करने की। अगर ये 72 से डिवाइड हो रहा है तो सबसे पहले ये 8 से डिवाइड होगा, 8 से डिवाइड होता है तो आप देख सकते हैं 8 3 24 बचेगा 7, वाई की वैल्यू 2 आ जाएगी, ठीक है। अगर ये 2 आ गया, अब ये नंबर आपका 9 से भी भाग हो रहा है, 5 3 8 और 1 9, 9 7 2 9 8 बचा, ठीक है। तो x की जगह क्या आ जाएगा, 1 आ जाएगा, तो ये आपका आंसर माइनस वन हो जाएगा। तो माइनस वन आपका आंसर आ जाएगा। जितना मैंने लिखा है केवल इतना ही लिखना है, इसके अलावा कुछ नहीं लिखना। 8 से भाग चेक किया पहले, फिर 9 से भाग चेक किया। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। देखिए अगला क्वेश्चन अगर आप देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन अगर मैं देखता हूं तो डीआई का है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखते हैं, इसमें आपको दे रखा है कि राजू की इनकम 20% अधिक है, ठीक है, खर्चे से। दो तरीके से आप क्वेश्चन कर सकते हैं। अगर खर्चा 5 है तो इनकम 6 हो गई, सेविंग 1 हो गई। बाद में वो बोलता है क्या, बाद में बोलता है कि इनकम इंक्रीज हो गई 60%, छः छिक छत्तीस हो गया, सोलह छिक छियानवे, नाइन पॉइंट सिक्स, और एक्सपेंडिचर इंक्रीज हो गया 70%, सत्रह पंजे पिचासी, तो ये आ गया 1.1। तो सेविंग कितनी बढ़ गई, 10%। ये आपका आंसर हो जाएगा, यानी 10% इंक्रीज आपका आंसर हो जाएगा। कोशिश करिए मिनिमम से मिनिमम लिखने की। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, triangle A B C is inscribed in a circle.
ए बी सी एक सर्कल में है जिसका केंद्र ओ है, ए ओ को बढ़ा के के पे मिलाया जाता है और ए डी बी सी पे परपेंडिकुलर है, ठीक है, ये आपको दे रखा है। बी एंगल 80 डिग्री, देखिए 80 डिग्री हो गया, ये 64 डिग्री हो गया, अगर ये 80 है, ये 90 है तो ये 10 हो गया, ठीक है। आप देख सकते हैं 80 और 10 90 हो गया, 90 के साथ आप देख सकते हैं 64 हो गया, ये भी 90 हो जाएगा। ये पूरा एंगल अगर आप मिलाते हैं तो पूरा एंगल कितना होगा, 80 10 90 64 और 6 हो गया 26 डिग्री, ये पूरा एंगल। और आपको निकालना है कितना एंगल, आपको केवल ये वाला पार्ट निकालना है। कौन सा पार्ट निकालना है आपको, डी ए के निकालना है, यानी ये वाला पार्ट, ठीक है। अगर आप देखते हैं ये वाला पार्ट आपको निकालना है, ये परपेंडिकुलर है, ये सेंटर है, ये 90 हो गया, 64 हो गया, ये एंगल कितना हो गया आपका 26 डिग्री हो गया। इसमें से 16 माइनस करेंगे, ये आ गया आपका 10 डिग्री, क्योंकि ये 80 है, ये 80 हो गया तो ये सेंटर है, 160 हो जाएगा, ये 10 डिग्री हो जाएगा, ये भी 10 डिग्री हो जाएगा, 10 ये हो गया, 10 ये हो गया, 10 ये है, टोटल 26 है, 16 डिग्री आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए इसमें डायग्राम में ही करना है, ऐसा नहीं है कुछ लिखना है साथ में आपको, केवल इसमें डायग्राम में आपको सीधा सीधा सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तो देखिए डायरेक्ट है, इस पैटर्न पे लास्ट पेपर में भी हमने क्वेश्चन देखा था, right angle triangle two P one plus P square, ये क्या हो जाता है one minus P square, tan theta निकालना है, perpendicular upon base, one minus P square upon two P, यानी डी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका डीआई का है। डीआई का क्वेश्चन अगर मैं देखता हूँ, production of car of type B represent की जाती है, ठीक है, और आपको बताना है, देखिए अगर टाइप बी का अगर आप टोटल करते हैं तीन, देखिए यहाँ टोटल वाला पार्ट मेन है, अगर मैं टोटल वाला पार्ट देखता हूँ तीन चार सात पाँच बारह छः अट्ठारह और सात पच्चीस, ढाई सौ हो गया, चौदह चार अट्ठारह और दो बीस, दो सौ सत्तर हो गया, तो दो सौ सत्तर के लिए एंगल बनेगा 360 डिग्री का, ठीक है। और आपको निकालना क्या है 2016 का, 2016 का हो गया यानी 60 का, ये निकालना है। साढ़े चार से डिवाइड कर देंगे, डिवाइड बाय साढ़े चार यानी अस्सी आ गया। नहीं तो आप ये भी कर सकते हैं तीन चालीस, तीन की वैल्यू चालीस डिग्री हो गई तो छः साठ की अस्सी हो जाएगी, तीस की चालीस हो गई तो साठ की अस्सी हो जाएगी। तो दोनों में से किसी भी तरीके से कर सकते हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
देखिए काफी सारे, बहुत सारे बेसिक questions हैं, जैसे हमने फर्स्ट शिफ्ट का भी एग्जाम किया था, मुश्किल वगैरह कुछ नहीं है, आप लोग अगर लगे मुश्किल है तो मेन बात यह है कि कैलकुलेशन पार्ट के लिए आपकी रूटीन हैबिट होनी चाहिए। जैसे मैं आपसे बोल रहा हूँ ये ये इतना हो गया, ये ये इतना हो गया, तो मैंने आपको पहले भी काफ़ी बार बताया कि आपको ये कैलकुलेशन पार्ट पे स्पेशली कमांड करना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, ये भी डीआई का है। कार बी की प्रोडक्शन 2013, 14, 15 और 17 में, 13, 14, 15 और 17, 13, 14, 15 और 17 अगर आप देखते हैं, ठीक है। आपने देखिए क्या निकाला था, 270 निकाला था। अब लॉजिकल पार्ट देखिए, जो इससे ऊपर वाला क्वेश्चन था, डाटा इसमें भी वही सेम है बिल्कुल, पर इसमें 60 नहीं लेना, 270 में से 60 गया, बचा 210। तो पूरा कैलकुलेशन की जरूरत नहीं है, थोड़ी प्रेजेंस ऑफ माइंड है at the moment. Data same है, बी का आप देखेंगे ऊपर भी और नीचे भी। आगे उसने क्या बोला, total production car B in 2017, total production of all types of car, सभी प्रकार की कार का अगर टोटल करते हैं 2017 में, ये आ गया सात तीन दस चौदह चार अट्ठारह पाँच तेईस दो सौ तीस हो गया, और बारह और पाँच सत्रह और दो उन्नीस छः पच्चीस दो सौ पचपन हो गया। तो कितना अधिक है, पैंतालीस अधिक है, यानी ये इससे पैंतालीस कम है, ठीक है। तो आपने देखा परसेंटेज आपको निकालनी है, पाँच से अगर काटते हैं नौ बटा फिफ्टी वन, अगर यहाँ पचास होता तो आंसर अट्ठारह परसेंट आता, ठीक है। अगर पचास होता तो अट्ठारह परसेंट आ जाता, पर यहाँ इक्यावन है तो अट्ठारह से कम आएगा थोड़ा, ठीक है, अट्ठारह से कम आएगा, ये आपका आंसर होगा थोड़ा सा, वो भी जो कि हो गया आपका डी ऑप्शन 17.6, 17.6 आपका आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए ट्रिग्नोमेट्री का है। हाँ, इसके अंदर स्टेप स्किप आप कर सकते हैं। देखिए जैसे कि मैं डायरेक्ट देखता हूँ cos square theta, three cos square theta, four cos square theta हो गया, four cos square theta three cot square theta के बराबर आ जाएगा। कॉट स्क्वायर में क्या है, कॉस स्क्वायर है, कॉस स्क्वायर से कॉस स्क्वायर कटेगा, साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू थ्री बाय फोर, थीटा की वैल्यू हो गई आपकी सिक्सटी डिग्री, सिक्सटी डिग्री आ गया। निकालना क्या, ये निकालना है। सेक सिक्सटी अगर आप निकालते हैं, कॉस सिक्सटी होता है one by two, sec sixty हो गया one by two into two यानी वन हो गया, प्लस साइन सिक्सटी हो गया जो कि रूट थ्री बाई टू हो गया, तो दो प्लस रूट तीन दो, दो इंटू दो माइनस रूट तीन आ जाएगा, यानी ये हो गया आपका बी ऑप्शन, बी ऑप्शन आपका आंसर आ जाएगा। पर इसमें देखिए कुछ एक स्टेप मैंने स्किप किए जिससे डायरेक्ट मैंने ये निकाला। तीन कॉस स्क्वायर थीटा यहाँ पर है, एक कॉस स्क्वायर थीटा यहाँ पर है, टोटल हो गया चार कॉस स्क्वायर थीटा, चार कॉस स्क्वायर थीटा, चार तीन cos square theta upon sine square theta के बराबर है। कॉस स्क्वायर से कॉस स्क्वायर कटा, साइन थीटा की वैल्यू आ जाएगी रूट थ्री बाई टू।
ये क्वेश्चन अच्छा था, ठीक है। इस क्वेश्चन में भी लेकिन ज्यादा समय नहीं लगाना है आपको, होल स्क्वायर पे बेस है। अगर मैं देखता हूँ ध्यान से, सबसे पहले देखने वाला पार्ट ये है sixteen x square, sixteen x square यानी स्क्वायर बनेगा फोर एक्स का, क्योंकि राइट साइड में आप देखते हैं चौबीस into x minus y plus z, right side में लिखा है चौबीस, चौबीस को अगर दो से भाग करते हैं तो बचता है बारह, बारह में से एक नंबर आ गया चार, यहाँ पर बचा तीन, तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस थ्री, इसका होल स्क्वायर थ्री वाई। अब देखिए माइनस का स्क्वायर इसलिए बना है क्योंकि राइट साइड में प्लस चौबीस एक्स था। अब आप यहाँ पर देखते हैं माइनस चौबीस वाई है, तो दो से भाग करा बारह आ गया, बारह को तीन से भाग करा चार आ गया, तो प्लस फोर आ जाएगा। इसी तरीके से मैं यहाँ देखता हूँ फोर जेड यानी टू जेड हो गया, और जेड के साथ आ रहा है प्लस साइन तो स्क्वायर बनेगा माइनस का, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आके माइनस हो जाएगा। दो से भाग करेंगे बारह, फिर दो से भाग करेंगे छः, तो ये आ गया, इसका whole square equal to zero आ जाएगा। अगर आप देखते हैं वैल्यू निकालनी है एक्स वाई, एक्स की वैल्यू क्या आ गई तीन बटे चार, वाई की वैल्यू माइनस चार बटे तीन, plus two z, two z की वैल्यू किसके बराबर है सिक्स के बराबर है, तो सिक्स माइनस वन आपका फाइव हो जाएगा। तो देखिए मैंने दो तीन स्टेप इसके अंदर से काटे हैं, वो आपको वैसे ही काटने पड़ेंगे, डायरेक्ट ये देखना है, उसके बाद डायरेक्ट आपको ये लिखना है, यानी दो से तीन स्टेप में आंसर आना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये भी अच्छा क्वेश्चन था। देखिए इसकी वैल्यू आपको निकालनी है, वो वैल्यू होती है फॉर्मूला अगर आप देखते हैं direct x plus y plus z जो कि उन्नीस हो गया, अंदर आप देखते हैं x plus y plus z का whole square minus three time x y y z z x, और इसकी पावर आ जाएगी वन बाई टू, ठीक है, पूरे की, क्योंकि देखिए इसकी पावर वन बाई टू है तो यहाँ नाइनटीन अगर आ रहा है तो आंसर में नाइनटीन आना तो जरूरी है, क्योंकि यहाँ कोई डिनोमिनेटर पार्ट नहीं जिससे ये डिवाइड होगा। तो आप डायरेक्ट भी आंसर मार्क कर सकते हैं, आप सॉल्व करना चाहें तो सॉल्व भी कर सकते हैं। सॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आप देखते हैं उन्नीस इसमें भी आ रहा है, उन्नीस इसमें भी आ रहा है, उन्नीस इसमें भी, उन्नीस इंटू उन्नीस, उन्नीस का स्क्वायर हो गया, यहाँ बचा उन्नीस, छः तीन अट्ठारह, इसका रूट करेंगे उन्नीस आ जाएगा, ठीक है। अगर सॉल्व करना है तो, सॉल्व नहीं भी करना तो डायरेक्ट देखिए ये क्या है x plus y plus z, इस पूरे की पावर अगर रूट है और आंसर इंटीजर में है तो उन्नीस तो आंसर में होना जरूरी है क्योंकि उन्नीस यहाँ पर है, तो उन्नीस आपने देखा कौन सा ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में है, सी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर आप देखें तो ये आ गया आपका, दो सर्कल है जिसका रेडियस 10 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर है, ठीक है, 10 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर मान लेते हैं, ये 10 है, ये 8 है। एक दूसरे को P और Q बिंदु पर प्रतिच्छेद करते हैं। PQ का वैल्यू आपको 12 दे रखा है, 12 का मतलब हो गया ये 6, ये 6 हो गया तो ये 8 आ जाएगा, 8 हो गया 6 हो गया, पाइथागोरस लगाएंगे तो एक बार 8 प्लस छः फोर्टीन हो गया, एक बार 8 माइनस छः जो कि 2 हो गया, फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट का रूट करेंगे दो रूट सात, ठीक है, तो eight plus two root seven, ये अगर आप देखते हैं तो 2.6 के करीब होगा, छब्बीस दूनी बावन, तेरह पॉइंट दो, तेरह पॉइंट तीन के करीब आंसर आएगा आपका। आपने देखा सी ऑप्शन, सी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगेन ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन है, बहुत सिंपल है, डायरेक्ट ही देखते हैं बिल्कुल सामने सामने। अगर मैं बोर्ड पे देखता हूँ तो ऊपर वाले में से साइन थीटा कॉमन ले लेंगे, one minus two sine square theta जो कि कॉस टू थीटा होता है, नीचे वाले से कॉस थीटा कॉमन ले लेंगे, two cos square theta minus one जो कि कॉस टू थीटा होता है, कट जाएगा, बचेगा tan square theta plus one जो कि आपका सेक स्क्वायर थीटा होता है, यानी बी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। इसमें मैं लिखूंगा ही नहीं, इसका सॉल्यूशन आपको ऐसे ही समझना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका डीआई का है। क्वेश्चन में देखिए क्या कह रहा है, the ratio of total production of car of type C and E taken together in 2013, जो कि हो गया आपका 52 प्लस 36 जो कि 88 हो गया। Total production of car in D in 2014, 16 and 17, ये हो गया 42 और 46 हो गया आपका 88, 88 और 55 हो गया 143, तो ये 8 हो गया, ये 13 हो गया, तो एट इज टू थर्टीन आपका आंसर आ जाएगा। एक बार दोबारा से देख लेते हैं। देखिए अब जैसे मैंने कैलकुलेशन देखी इसके अंदर, अभी डीआई वाला पार्ट है, कोशिश करनी है घर पे बेसिक कैलकुलेशन पे काम किया जाए, जैसे इंस्पेक्टर चालीसा आपको दिया गया है, जो उस पर लगातार आपको मेहनत करनी है, इन नंबर्स का एडिशन पे ही आपको काम करना है, यानी लगातार नंबर्स के एडिशन पे काम करिए और उसके हिसाब से कैलकुलेशन करिए, जैसे हमने यहाँ पर किया, नंबर जल्दी दिमाग में आ जाएंगे अगर आप डेली रूटीन में काम करते हैं तो। नेक्स्ट क्वेश्चन 14 देखते हैं।
देखिए डायरेक्ट फॉर्मूले पे है, ऊपर आपका a cube minus b cube है, नीचे ए माइनस बी है, ठीक है। पैटर्न सेम रहेगा जैसे कि क्लास में क्वेश्चन कराया है उस तरीके का क्वेश्चन है। ऊपर अगर a cube minus b cube है, नीचे ए माइनस बी है, ठीक है। तो इसे आप क्या लिख सकते हैं, a cube minus b cube ऊपर है, नीचे ए माइनस बी हो गया, इसे आप लिख सकते हैं a square plus a b plus b square. तो a square plus a b plus b square करेंगे अगर, तो twenty five y square a cube, ये हो गया आपका twice of x plus y का होल क्यूब, इसका whole square, a square plus b square plus a b. ये आपको सॉल्व करना है। ऊपर वाला पार्ट आपने देखा a cube minus b cube upon a minus b, जो कि आपका a square plus b square plus a b हो जाएगा। इसको अगर आप सॉल्व करते हैं, सॉल्व करने वाला पार्ट देखिए किस तरीके से करना है। ये भी टू का स्क्वायर आएगा, ये भी थ्री का स्क्वायर आएगा। एक्स स्क्वायर के साथ क्या आएगा, चार और नौ तेरह, तेरह प्लस छः जो कि उन्नीस हो गया। एक्स स्क्वायर के साथ उन्नीस यानी ए की वैल्यू आपकी नाइनटीन हो गई। डायरेक्ट देखना है, इसमें लिखना नहीं है आपको, ठीक है। उसके बाद आगे देखते हैं, अगर मैं देखता हूँ बी स्क्वायर वाई का स्क्वायर, तो चार प्लस नौ तेरह हो गया, तेरह माइनस छः जो कि आपका सात हो गया, ठीक है। तो बी की वैल्यू आपकी, सी की वैल्यू सेवन आ गई। अगर बात करते हैं बी की, यानी जो पार्ट बचेगा अब वो बचेगा एक्स वाई वाला। एक्स वाई वाला पार्ट आपको कहाँ मिल सकता है, यहाँ से मिलेगा। Two x y, two x y यानी फोर टू जा एट, और यह हो गया नौ दूनी अट्ठारह, आठ माइनस अट्ठारह हो गया माइनस दस, तो उन्नीस सात छब्बीस माइनस दस ये हो जाएगा आपका सोलह, तो सिक्सटीन आपका आंसर हो जाएगा। लिखना केवल इतना ही पार्ट है, ऐसा नहीं है कि इसे आप खोल के लिख रहे हैं दोबारा से। वो स्टेप मैंने सारे अवॉइड करें, जैसे पेन फ्री हैबिट्स की हमने सेशन देखा था, उन सब में यही दिखाया गया है कि आपको स्टेप कैसे स्किप करने हैं। तो ये स्टेप नहीं लिखने आपको, आपको कंपेयर करना है क्योंकि लास्ट में, इसलिए लिखने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखिए, देखिए देखिए इस क्वेश्चन में आप ये भी कर सकते हैं, फाइव वाई माइनस एक्स है जैसे, तो ए ये हो गया, बी ये हो गया, a square b square plus a b, ठीक है, इस तरीके से भी कर सकते हैं और फिर भी आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस वैरायटी पे हम नेक्स्ट क्लास में भी डिस्कस कर, नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे। अगर आप देखते हैं, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, दो तरीके से आप कर सकते हैं इस क्वेश्चन को। ए 30 मिनट ज़्यादा लेता है बी से 15 किलोमीटर की दूरी के लिए, यानी दूरी फिक्स है 15 किलोमीटर की। यदि देखिए ए की स्पीड मैं एक्स मान लेता हूँ और बाद में ए की स्पीड डबल हो जाती है, तो ए ने जो समय लिया उसमें जो अंतर आपको दे रखा है, पहले उसे बी से 30 मिनट ज़्यादा लगते थे, अब लगते हैं बी से एक घंटा कम, तो अंतर हो गया डेढ़ घंटे का, 30 मिनट ज़्यादा और एक घंटा कम, डिफरेंस हो गया इन दोनों समय में कितना, डेढ़ घंटे का, डेढ़ घंटा यानी तीन बटा दो। अगर आप सॉल्व करते हैं, ठीक है, ये आ गया five by two x equals to one by two, तो एक्स की वैल्यू फाइव आ जाएगी, यानी इसकी स्पीड ए की स्पीड फाइव आ जाएगी। अगर आप देखते हैं ए की स्पीड फाइव है तो ए को टाइम कितना लगेगा, तीन घंटे का, और बी को कितना लगेगा, ढाई घंटे का, क्योंकि आधा घंटा कम लगेगा। तो पंद्रह के हिसाब से अगर आप देखते हैं पंद्रह बटे ढाई तो छः घंटे हो जाएगा, तो सिक्स आवर्स आपका आंसर हो जाएगा, सिक्स किलोमीटर पर आवर। ठीक है, दूसरा तरीका ये हो सकता है इसी क्वेश्चन को करने का, जब ए समय ले रहा है टी तो बी को लगेगा टी माइनस हाफ। ए ने स्पीड डबल कर दी तो टाइम आधा हो गया, अब बी को उससे एक घंटा अधिक लगेगा। अब देखिए टाइम तो इक्वल ही रहेगा अगर आप इन दोनों चीज़ों को इक्वेट करते हैं, क्योंकि जितना समय बी को लग रहा है दूरी तय करने के लिए उतना ही लगेगा यहाँ पर भी, ठीक है, क्योंकि बी की गति चेंज नहीं हो रही, ए की गति चेंज हो रही है। तो ये अगर इसके बराबर है, ये अगर इसके बराबर है का मतलब है तो टी बाई टू की वैल्यू आपकी कितनी आ गई, थ्री बाई टू। ठीक है, ये इसके बराबर है, टी बाई टू की वैल्यू आपकी थ्री बाई टू आ गई, टी की वैल्यू थ्री आवर्स आ गई। टी अगर थ्री है तो बी को कितना समय लगेगा, लगेगा ढाई घंटे, और पंद्रह की दूरी तय करनी है ढाई घंटे के अंदर, स्पीड आ जाएगी छः किलोमीटर प्रति घंटा। ये आपका आंसर हो जाएगा। दो तरीके से कर सकते हैं आप क्वेश्चन। ये देखिए बोर्ड मास पे क्वेश्चन है। सबसे पहले अगर आप देखते हैं ब्रैकेट यानी तीन बटा छः इंटू दो जो कि आपका एक हो गया। ऐसे मैं यहाँ पर देखता हूँ दो बटा दो इंटू दो इंटू पाँच, पाँच बटा दो, पाँच बटा दो माइनस एक। ऐसे मैं आगे देखता हूँ पाँच बटा पाँच इंटू पाँच इंटू दो, दो बटा पाँच।
तो चार हो गया दस चौदह माइनस चार और पच्चीस उन्नीस, चार और पच्चीस उनतीस हो गया, उनतीस माइनस दस अपॉन टेन, ये उन्नीस बटा दस आ गया। ये पार्ट तो बनाना पड़ेगा आपको, ठीक है। ये कैलकुलेटिव है थोड़ा क्वेश्चन, पर आप देखेंगे जब आपकी प्रैक्टिस अच्छी है तो जो भी बच्चे ये बोल रहे हैं पेपर बहुत मुश्किल है, मुश्किल कुछ भी नहीं है इसके अंदर। मेन बात यह कि हमारी तैयारी उस लेवल की नहीं है। कैलकुलेशन वगैरह भी मैं कहता हूँ कुछ एक क्वेश्चन में है, जैसे आप देखते हैं ये क्वेश्चन कैलकुलेटिव था फिर भी ठीक है, अदरवाइज आप प्रीवियस क्वेश्चन देखेंगे उनमें किसी में कैलकुलेशन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इस टाइप का क्वेश्चन हमने पहले सेशन में भी देखा था। तेईस में से x घटाएंगे, उनतालीस में से x घटाएंगे, बत्तीस में से x घटाएंगे, छप्पन में से x घटाएंगे, तो आंसर जो आएगा वो प्रोपोर्शनल होगा, ठीक है, प्रोपोर्शन में होगा। आप अगर देखते हैं करने का तरीका क्या है, या तो आप x की वैल्यू अज्यूम करते रहें, x की वैल्यू वन माने, टू माने, थ्री माने, तो आप देखेंगे x की वैल्यू जो फाइव होगी उसके लिए सेटिस्फाई हो जाएगा। X की वैल्यू अगर आप फाइव रखते हैं, तेईस माइनस पाँच अट्ठारह हो जाएगा, ये चौंतीस, अट्ठारह बटे चौंतीस, ये सत्ताईस बटे इक्यावन, तो ये सेटिस्फाई हो जाएगा, ठीक है। तो ये सेटिस्फाई हो गया तो x की वैल्यू फाइव आ जाएगी, पुट करके आप आंसर निकाल सकते हैं। दूसरा तरीका ये है कि इसका अंतर क्या है चौबीस, इसका अंतर कितना है सोलह, इसका रेशियो हो गया दो अनुपात तीन। तो इस वाले को इससे गुणा कर देते हैं, इस वाले को इससे गुणा कर देते हैं, ये हो गया उनहत्तर माइनस तीन एक्स इक्वल्स टू चौंसठ माइनस टू एक्स, ठीक है। ये भी देखिए लिखने की जरूरत नहीं पड़ती, ये आप डायरेक्ट ही कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, अगर मैं केवल नंबर पे काम करता हूँ तो कितना आएगा सिक्सटी नाइन और सिक्सटी फोर यानी फाइव। अगर मैं एक्स पे काम करता हूँ minus two x minus three x, तो ये आ जाएगा आपका एक्स, तो एक्स की वैल्यू आपकी फाइव आ जाएगी। एक्स की वैल्यू अगर फाइव आ गई, आपको क्या निकालना है, मीन प्रोपोर्शन निकालना है, एक्स प्लस फोर और three x plus one, nine और सिक्सटीन यानी ट्वेल्व, एक्स की वैल्यू पुट करेंगे आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन भी मैं कहूँगा अगर आपको ये वाला पार्ट पता है तो ईजी है, अदरवाइज कैलकुलेटिव हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगेन सिंपल क्वेश्चन है। मार्क प्राइस दे रखा है तीन सौ पंद्रह और चार परसेंट की हानि पे बेचा गया। देखिए बहुत सिंपल है, चार परसेंट की हानि पे यानी नाइन्टी सिक्स परसेंट की वैल्यू हो गई दो सौ अट्ठासी, यानी तीन सौ रुपये जो हो गया उसका सीपी आ गया। सीपी अगर तीन सौ है, मार्क प्राइस पंद्रह है, पंद्रह रुपये ऊपर बढ़ा दिया, पाँच परसेंट आपका आंसर हो गया, तो फाइव परसेंट आंसर आ जाएगा। बात समझने वाली है, ज़्यादा लिखने वाली नहीं है, बेसिक सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन अगर आप देखते हैं, अगर मैं देखता हूँ एफिशिएंसी का रेशियो दे रखा है चार पाँच तीन, तो देखिए क्यों ना डायरेक्ट काम किया जाए। सबसे पहले हम क्या करते हैं, टोटल काम निकालते हैं। टोटल काम अगर आप निकालते हैं पाँच चार नौ तीन बारह इंटू पच्चीस, बारह इंटू पच्चीस टोटल काम हो गया। ए और सी मिलकर कितने दिन में करेंगे, ए और सी की एफिशिएंसी अगर मैं देखता हूँ चार और तीन सात, इतने दिन में करेंगे पूरा काम, पर पैंतीस परसेंट काम निकालना है तो थर्टी फाइव बाई हंड्रेड, ये पाँच हो गया, ये चार हो गया, ये तीन हो गया, पंद्रह आंसर आ जाएगा। तो फिफ्टीन डेज आपका आंसर हो जाएगा। कॉन्सेप्ट समझे होंगे तो केवल मैथमेटिकल पार्ट चलेगा, इतना इतना, बाकी और कुछ लिखने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाँ देखिए ये क्वेश्चन अच्छा है, अगर आप ध्यान से देखेंगे, वैसे तो ये क्वेश्चन लेंथी पड़ेगा अगर आप बनाते हैं तो, पर आपको पता है मैंने आपको एक डीएस वाला कॉन्सेप्ट पता है, ठीक है। डीएस हमने compound interest, एसआई वगैरह सब जगह बहुत ज़्यादा लगाया है, तो आप यहाँ पर भी लगा सकते हैं, क्योंकि मैं ऑप्शन भी देख पा रहा हूँ सभी के डीएस अलग अलग ही हैं। अगर आप दस परसेंट के हिसाब से दो साल का अगर निकालते हैं रेट, तो कितना हो गया इक्कीस, आधे साल का कितना हो गया पाँच। आपको पता है मैं डायरेक्ट ही लिखवाता हूँ, और जब डीएस लगाते हैं तो हमें ये लिखने की जरूरत नहीं पड़ती। तीन और पाँच आठ, तीन पंजे पंद्रह, आठ और पंद्रह यानी आठ और पंद्रह, पंद्रह यानी पाँच और एक छः, ठीक है, आठ और छः यानी चौदह हो गया, चौदह का मतलब पाँच हो गया। तो डीएस जो आ जाएगा आपका वो पाँच हो जाएगा, ठीक है। पाँच किसका डीएस है, नेट रेट का। प्रिंसिपल पे नेट रेट निकालेंगे तो सीआई आएगा, ये पाँच है, और सीआई का अंकों का योग कितना है, छः दो आठ और एक नौ बचा तीन। अगर ये तीन होता है, पाँच नीचे आएगा इंटू टू, यानी प्रिंसिपल के अंकों का योग छः होगा, तो सिक्स किसका है आप देख सकते हैं बी ऑप्शन, यानी सिक्स थाउजेंड, सिक्स थाउजेंड आपका डायरेक्ट आंसर हो जाएगा। बनाने पे आएंगे तो क्वेश्चन देखिए बड़ा पड़ेगा, पर वैसे आप डीएस से ही डायरेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखिए, देखिए एबीसी एक ट्रायंगल है, सिमिलर है डीईएफ के, एबीसी का एरिया सौ है। देखिए सिमिलर अगर है और एरिया की बात हो रही है तो डायरेक्ट रूट करते हैं, दस बटा सात और दस का एल्टीट्यूड दे रखा है, दस की वैल्यू पाँच हो गई तो सात की निकालनी है जो कि साढ़े तीन हो गई। देखिए पढ़ते पढ़ते ही क्वेश्चन सॉल्व हो गया, इसमें कुछ करना ही नहीं है आपको, ठीक है। दोबारा से बता देता हूँ, देखिए एरिया का रेशियो आप निकालेंगे सौ उनचास, साइड का निकालेंगे दस सात, दस की वैल्यू अगर पाँच दे रखी है, सात की साढ़े तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर आते हैं हम, अगर आप दोबारा से देखते हैं, राम ने एक आर्टिकल खरीदा बारह सौ चालीस रुपये का, जिसे उसने पच्चीस परसेंट हानि पर बेचा। ठीक है, पच्चीस परसेंट हानि पे बेचा, यानी चार की वैल्यू हो गई आपकी बारह सौ चालीस, यानी तीन सौ दस, तीन की वैल्यू हो गई नौ सौ तीस, बारह सौ चालीस की चीज नौ सौ तीस में बेची। इसने एक दूसरी वस्तु खरीदी जिसे चालीस परसेंट फायदे पर उसने बेचा। ठीक है, चालीस परसेंट फायदा अगर आप देखते हैं इसका, चालीस परसेंट नौ सौ तीस के फायदे पर बेचेगा, नौ सौ का चालीस परसेंट हो गया तीन सौ साठ और ये हो गया तीन सौ बहत्तर, तो ये हो गया आपका बारह और तेरह सौ दो, यानी बासठ रुपये का फायदा हो गया बारह सौ चालीस पर। जो आप करते हैं तो पाँच परसेंट आंसर आ जाएगा, फाइव परसेंट आपका आंसर हो जाएगा। बेसिक सी चीज़ है, देखिए मैं जैसे हमेशा बोलता हूँ कि प्रैक्टिकल लाइफ से कनेक्ट करिए कॉन्सेप्ट को। तो बारह सौ चालीस की चीज़ थी, इतने में बेची उसने, इतना और फायदा कमाया, इतने में बेचेगा, टोटल फायदा इतने का हुआ, इतने रुपए पर, पाँच परसेंट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, दस बाय आठ बाय छः की एक शीट है, सर्कुलर ओपनिंग है, रेडियस वन मीटर की, is to be left at the top of the tank. ठीक है, तो शीट का एरिया बताना है। एरिया अगर बताना है तो देखिए दस इंटू आठ, विजुअलाइजेशन बहुत ज़रूरी है, ऐसा नहीं है कि आप डायग्राम बनाएंगे पहले इसके अंदर कि ये दस हो गया, ये आठ हो गया, ये छः हो गया, ये करने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पर एक सर्कल है एक रेडियस का। ठीक है, अगर आप देखते हैं दस अट्ठे अस्सी, आठ छः अड़तालीस दूनी छियानवे, दस छः साठ, साठ दूनी एक सौ बीस, प्लस अस्सी माइनस ये हो जाएगा आपका रेडियस कितना दे रखा है, रेडियस दे रखा है इसका वन मीटर। ठीक है, तो पाई इंटू वन का स्क्वायर यानी थ्री पॉइंट वन फोर हो गया। ये आपको घटाना है, ठीक है, क्योंकि ये होल है, इसका रेडियस आपको दे रखा है वन। सॉल्व करते हैं, दो सौ, दो सौ अस्सी, तीन सौ छिहत्तर, तीन सौ छिहत्तर माइनस तीन पॉइंट एक चार, तो तीन सौ छिहत्तर में से तीन के करीब घटाएंगे, तीन सौ बहत्तर से ऊपर मिलेगा, three seventy two point nine, तो ये लगभग आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका डीआई का है। ठीक है, अगर आप देखते हैं production of car of type A in 2015 and of type C in 2013। Type A in 2015 जो कि आपका 48 हो गया और ये हो गया आपका 52 जो कि 100 हो गया।
What percent of total production of car of type D in five years. आप देखते हैं पाँच चार नौ चार तेरह चार सत्रह चार इक्कीस, ठीक है। और आगे अगर आप देखते हैं इक्कीस हो गया दो सौ दस, टोटल करेंगे सात छः तेरह पाँच अट्ठारह दो बीस, दो सौ तीस हो गया, टू थर्टी, ठीक है। अब आपको परसेंटेज निकालना है। अगर परसेंटेज आप निकालते हैं, किसका परसेंटेज निकालना है, कुल प्रतिशत कितना होगा, इसी का ही परसेंटेज निकालना है आपको, सौ बटा दो सौ तीस का, ठीक है। तेईस चौक सबसे पहले नाइन्टी टू आ जाएगा, बचेगा आठ, फिर तेईस तिया फोर्टी थ्री पॉइंट कुछ आएगा, जो कि आपका सी ऑप्शन में है, सी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए ध्यान से हमने कैलकुलेशन करनी है, कैलकुलेशन वाला ही पार्ट है क्योंकि अप्रोक्सीमेट आंसर है ये सारे, तो अप्रोक्सीमेट है तो आप इस तरीके से ही करेंगे। पर आपने देखा काफी ऑप्शन में मैंने किया कि पूरी कैलकुलेशन नहीं करी, केवल इतना देख के ही आपका आंसर मार्क हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अगर, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगर आप देखते हैं 68.5 किलोग्राम एवरेज वेट है, 68.5 किलोग्राम ये एवरेज है, ठीक है, किसी क्लास का। चार नए बच्चे इसके अंदर ऐड होते हैं, अगर आप टोटल करते हैं, टोटल आप करते हैं चार से भाग करेंगे तो ये आ गया सत्तर सात, ये दो सौ अस्सी, दो सौ अस्सी को चार से भाग करेंगे तो एवरेज हो गया सत्तर। तो पहले एवरेज ये था, अब सत्तर और ऐड हुआ तो एवरेज बढ़ गया सिक्सटी एट पॉइंट एट, क्योंकि तीन सौ ग्राम बढ़ गया एवरेज। अगर मैं एलिगेशन लगाता हूँ तो ये आ गया वन पॉइंट टू, ये आ गया point three, four is to one हो गया। जो ऐड किए गए बच्चे हैं वो हैं चार, और आपको वैल्यू निकालनी है शुरुआती बच्चों की, तो ये शुरुआती बच्चे हैं, ये सिक्सटीन आ जाएगा, यानी सिक्सटीन आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए जैसे जैसे मैंने आपको बताया आपको वैसे वैसे ही करना है। जितना पार्ट मैंने लिखा है, आप पूरा पेपर अगर देखेंगे ध्यान से, आप ये देखिएगा कि लिखने वाला पार्ट कितना यूज़ किया मैंने, और उसे आप एक पेपर पे लिख के देखिएगा कि कितना आपको एग्जाम में एग्जैक्टली लिखना होता है। तो चाहे आपके पास कैलकुलेशन की तरकीब हो या फिर आपके पास कोई कॉन्सेप्ट हो या ऑप्शन से आप अगर करते हैं, ठीक है, तो आपको यही करना है कि लिखना कम से कम है। जैसे जैसे मैंने आपको सिखाया कि स्टेप स्किपिंग, क्योंकि कई क्वेश्चन आपने देखे मैंने लिखे ही नहीं सोल्यूशन उनका, तो सब प्रकार की वैरायटी आपको मिलेगी किसी भी एक एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो आज के सेशन में हमने ये देखा कि किस तरीके से आप सतर अट्ठारह pre के क्वेश्चन को, जो कि 4 जून 2nd Shift का था, पहली शिफ्ट आप कर चुके हैं।
ठीक है, फर्स्ट शिफ्ट आप कर चुके हैं, सेकंड शिफ्ट का पेपर हमने आज देखा, अगली शिफ्ट का पेपर हम नेक्स्ट सेशन में लेंगे, कोशिश करेंगे वो भी इसी वीक लें। ठीक है, तो आप बेसिकली तरीका भी देखते रहिए, खाली आने से मतलब नहीं है कि आपको कॉन्सेप्ट बनाना आ गया। ठीक है, तो आज के सेशन में हम इतना ही करेंगे, बाकी आगे हम नेक्स्ट सेशन में करेंगे।